और मैं इस वीडियो में बहुत ही एक लिटेस्ट देने वाला हूं सुफोस फायरवॉल वर्जन 19.5.2 यह अब अवेलिबल और इसमें कि बहुत सारी इंफिमेशन है जो सुफोस ने चिंजेस करें तो जिन जिन के पास में यह फायरवॉल है उस वर्जन में जो जब डेट्स ह तो सबसे पहले क्या यहां पर लिखा है वाट इसर निव इस फोस वी 19.5 MR2 यानि कि 19.5.2 इंपॉर्टन सेक्यूरिटी एं हंडरिंग इनहांसमेंट अब यह सबसे पहले क्या इसमें क्या स्पेसिफाय है सबसे पहले जो सभी लोग को इसूस आ रहा होगा वह यह कि आप नियुकि करण क्या स्पेस्ट नियुकि अमाट को सबसेंट लिख इस और पोल्लोव पोवेंटंश इनन्वी दिश्चरी मां डिखा इसे मत्अजमें स्प्नी विख्वीश्यूरि डिवान मंट इसमारे वी वान, admin access function है, उसको disable कर दिया है, due to काफी brute recommender और attack के वज़े से, instead we suggest to remote management, यह firewall is performed through the support central, which is free of the all customers, यानि कि जितने भी customers हैं, जो support use करते हैं, उनके लिए support central is free of cost में हैं, तो वहां से भी आप remote management वाला जो options है, यानि कि admin web console है, वहां से भी access कर सकते हैं, however, if you are absolutely need to provide to WAN access to be web admin console, version 9.5 MR2 enforces WAN access from the specified IP address and network using as a ACL extension rule, administrator, device access local ACL, it will be longer be possible to enable web admin console from the all WAN source, कि अगर आपको support central के वाया access नहीं करना है, आपको same उसी process में access करना है, तो आपको एक ACL rule create करना पड़ेगा, जो कि मैंना भी लास्ट वीडियो में आपको बता दिया था, कि कैसे हम कोई rules create करते हैं, और कहां पिजा की करते हैं, तो यह मैं आपको इसका update दे रहा हूं कि 19.2 में, 19.5.2 में क्या updates आये हैं, तो there is no impact of existing deployment, web admin access if already enabled, all WAN sources continue to work, when after you upgrade, इतना expect, if it is no longer being used, see next point, however you mentioned, whether we strongly encourage this least used to new ACL assessment rules to improve your security postures, meaning कि इन्होंने, अगर आपका WAN access हो रहा है, तो ठीक है, अगर वो नहीं हो रहा है, तो WAN source continue to be work, even after your grade, अगर वो काम कर रहा है, अगर ग्रेट करने की बाद भी, then it is okay, अगर वो नहीं कर रहा है, then आप यह ACL rule grade करो, web admin or user portal access, all WAN source, internet disabled, after 30th day of IPNA, so many customers have set up a WAN access to web admin console and user long ago, do not use it, and have forgotten about it, leave the firewall potential exposed to brute force, since the consensus attack of the internet, so 19.5 MR2 will be automatically disable web admin, user portal access, all WAN sources, after 90 consecutive days of inductive, यहनि कि यह जो आपका WAN access है, यह automatically यह version disable कर देगा, 19 days के बाद में, सबसे बड़ी एक यह भी बहुत unique information, तो आपको अगे अगे एसील करना पड़ेगा, आपको अगे जापको अगे रीए भी बहुत आपको फिर यह लोगा, अच्छा आप अगे रूल कर दोगे तो फिर यह डिसेबल नहीं होगा, सो यह भी एक मतलब बिसीकली इसमें में मैंने कम्प्लीट करने के बाद में यही इसमें स्पेसिफाइब हो रहा है कि जो हम फायवल को पुब्लीक एकस्ट करते थे वाय यूरल उनको रहने डिसेबल कर दिया है अधर इनाइसमेंट की बात करें वाय डैनमिक राउटिंग नाव सपोर्ट इस फूर के मल्टी कास्ट गूफ और अडिपली आड़ इसके इन डियमेंख रूटिन अप्रूटिन अपर से ज्वाइन मल्टी कास्ट और यह बाकि हाव तो गेट फार्मवर अडूकुमेंट वह में कम्टीट मैंशन है कि कैसे आप उस डॉक्मेंट आपको डाउलोड करोंगे कैसे आप ग्रेट करोंगे सारी इंफरमिशन आपको सुफोस के उसमें भी मिल लाइगी और यहां पर गाइट पर दीवी तो जो सबसे लिटेस्ट अपडेट था वही है सुफोस फायवल ओस वी नाइटीट पाइफ एमाट तू इस तो यह इसमें में मोटी मोटा मोटा यही की इंफ्रोमिशन है कि वेब एडमिन आक्सेस अब स्पेसिफाई कर दिया है एक एसल रूल के थूँ है सो थैंक्यू गाइस